Hello friends, very good morning. बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Hindi techniques two में। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं nsp यानी नेशनल स्कॉलरशिप के बारे में। नेशनल scholarship portal में जो पहले फ़ीस अपडेट होती थी, यानी हम जब फॉर्म भरा करते थे तो वहाँ पर फ़ीस भरने का ऑप्शन आता था, लेकिन अब वो नहीं आता है। तो सारी फीसें जो भी जिस भी क्लास की फ़ीस है वो सब इंस्टीट्यूट लेवल से आपको फिल करनी होती है। तो दोस्तों कैसे हम इंस्टीट्यूट की आईडी में अपनी फ़ीस को अपडेट करेंगे वो तरीका मैं आज इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो दोस्तों वीडियो को लास्ट तक का जरूर देखिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स वीडियो को स्टार्ट करते हैं, लेकिन स्टार्ट करने से पहले आप सभी लोगों से छोटी सी रिक्वेस्ट है, हमारा वीडियो आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना। हमारे चैनल पर अगर पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद ये रेड सर्कल में जो बेल आइकन का बटन दिख रहा है इसको प्रेस करना ना भूलें, जिससे कि हम कोई भी नया वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और आप उसको देख सकें। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम आपको बताते हैं कि जो भी फीस अपडेट होती है वो सब इंस्टीट्यूट की आईडी से होगी। जो इंस्टीट्यूट लेवल से जो फॉर्म वेरीफाई होते हैं उसी आईडी से आपको पहले फीस को अपडेट करना होगा, उसके बाद ही आप फॉर्म को वेरीफाई कर पाएंगे। तो इंस्टीट्यूट लॉगिन के लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले nsp portal की वेबसाइट पर जाना है। देखिए nsp इंस्टीट्यूट लॉगिन, और इस पर आपने क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर एकेडमिक सेशन पूछा गया है, उसके बाद आपके स्कूल की आईडी, उसके बाद आपके स्कूल का पासवर्ड और कैप्चा कोड यहाँ पर एंटर करना होता है। तो मैं सारी चीज़ों को फिल कर लेता हूँ। देखिए मैंने सारी चीज़ों को फिल कर लिया है यहाँ पर, और हमें लॉगिन पर क्लिक करना होगा। जैसे ही हम लॉगिन पर क्लिक करेंगे तो इंस्टीट्यूट की जो आईडी है वो हमारे सामने ओपन हो जाती है। यहाँ पर हमें एक नोटिफिकेशन दिखाई देता है। इसके अलावा लेफ्ट हैंड साइड पर यहाँ चार ऑप्शन आपको नजर आते हैं, जिसमें पहला जो है वो लॉग आउट का होता है, दूसरा रिपोर्ट्स का होता है, जो भी आपने फॉर्म वेरीफाई वगैरह की हैं वो सब चीज़ें रिपोर्ट्स में आपको मिल जाती हैं। इसके अलावा वेरिफिकेशन में जब आप जाएंगे तो यहाँ से आप फॉर्म को वेरीफाई कर सकते हैं, रिजेक्ट कर सकते हैं, डिफेक्ट कर सकते हैं। सारी चीज़ें आपको इस यहाँ से करनी होती हैं। उसके बाद में हम बात करेंगे एडमिनिस्ट्रेशन की। तो दोस्तों यहाँ पर होता है इंस्टीट्यूट की प्रोफाइल को अपडेट करना, और फीस को अपडेट करने का ऑप्शन भी एडमिनिस्ट्रेशन वाले सेक्शन में ही दिया गया है। आपको क्या करना है, एडमिनिस्ट्रेशन पर क्लिक कर लेना है और यहाँ पर देखिए अपडेट प्रोफाइल का ऑप्शन है और ऐड अपडेट डिटेल्स का ऑप्शन है। आपको ऐड अपडेट डिटेल्स पर क्लिक कर लेना है। यहाँ से हम चेंज पासवर्ड कर सकते हैं, लेकिन फीस अपडेट करने के लिए आपको जो बीच वाला ऑप्शन है उसको सेलेक्ट करना है, ऐड अपडेट डिटेल्स। आपको यहाँ पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपसे आपका ओटीपी मांगा जाएगा, जो भी आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर जाता है। तो यहाँ पर हम ओटीपी को एंटर कर लेते हैं। देखिए हमने यहाँ पर ओटीपी को एंटर कर लिया है। उसके बाद हमें कंफर्म ओटीपी पर क्लिक करना होता है। देखिए मैं कंफर्म पर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर देखिए चार ऑप्शन आपके सामने निकल कर आते हैं, जिसमें पहला ऑप्शन आपको नजर आएगा add and update course level, दूसरा ऑप्शन होगा ऐड एंड अपडेट कोर्स, और थर्ड ऑप्शन होगा ऐड एनुअल कोर्स फीस, और फोर्थ होगा अपडेट एनुअल कोर्स फीस। तो दोस्तों यहाँ पर फीस अपडेट करने के लिए हमें तो इस थर्ड वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है, ऐड एनुअल कोर्स फी। अगर हमने पहले से अपडेट की हुई है उसमें कुछ करेक्शन करना है तो हमें अपडेट एनुअल कोर्स फी पर क्लिक करना है, लेकिन अभी हमें ऐड करना मैं आपको बता रहा हूँ कैसे ऐड करते हैं आप। तो इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। इसके अलावा ये जो ऊपर दो ऑप्शन दिए हुए हैं यहाँ पर हम अपने स्कूल में क्लास ऐड कर सकते हैं। जैसे कि हमारे स्कॉलरशिप के फॉर्म फिफ्थ क्लास तक भरे जाते हैं और हम चाहते हैं नाइन्थ तक के भरे जाएँ, तो हम यहाँ से जो क्लास है वो ऐड कर सकते हैं अपनी आईडी में। फिर हमारे स्कूल को जो भी सेलेक्ट करेगा वहाँ पर नाइन्थ क्लास तक या टेंथ क्लास तक शो करेगा। तो इस तरह से हम इसमें कोर्स ऐड कर सकते हैं। अब बात करेंगे फीस को अपडेट करने की, तो यहाँ पर ऐड एनुअल कोर्स फी पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको दिख रहा होगा, यहाँ पर देखिए ये कैटेगरी वाइज भी बांटा जाता है और मेल फीमेल वाइज भी बांटा जाता है। यानी एसटी कैटेगरी के मेल के लिए इतनी फीस है, जनरल के, के लिए फीमेल्स के लिए इतनी फीस है और एससी अदर्स के लिए इतनी फीस है। उसके बाद यहाँ फर्स्ट क्लास की सारी कैटेगरीज और सारे मेल फीमेल यहाँ पर दिए हुए हैं। देखिए O B C, S C, general, ठीक है, सारी यहाँ पर कास्ट यानी कैटेगरी दी हुई हैं। इसके अलावा मेल फीमेल यहाँ पर दिए हुए हैं, तो सबकी फीस यहाँ पर अपडेट हो जाती है। अब हम यहाँ पर आगे चलते हैं तो देखिए यहाँ पर फर्स्ट क्लास की और भी कैटेगरियाँ यहाँ पर दी हुई हैं। फिर सेकंड स्टार्ट हो जाती है, सेकंड क्लास की बहुत सारी कैटेगरियाँ दी हुई हैं। तो इस तरह से हमें हर क्लास की हर कैटेगरी में फ़ीस अपडेट करना होता है। अब कैसे करते हैं, देखिए ऊपर स्क्रॉल करिए, आपको यहाँ पर कोर्स चूज़ करना है सबसे पहले। ठीक है, मैंने फर्स्ट तक किया हुआ है यहाँ पर, सेकंड तक, सॉरी सेकंड तक किया हुआ है। उसके बाद मैं थर्ड क्लास सेलेक्ट करता हूँ। उसके बाद यहाँ पर कोर्स ईयर, ठीक है, तो फर्स्ट ईयर यानी हम एक साल की यहाँ पर फीस अपडेट करते हैं, तो यहाँ पर वन ईयर हम सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद में यहाँ पर कैटेगरी को सेलेक्ट करना होता है, किस कैटेगरी में आप कितनी फीस रखना चाहते हैं। अगर आपकी सारी कैटेगरी के लिए सेम फीस है तो ऑल कैटेगरी पर सेलेक्ट कर दीजिए। उसके बाद जेंडर, अगर मेल फीमेल में फीस में डिफरेंस है तो यहाँ पर आप सेलेक्ट कर लीजिए, अगर सेम है तो ऑल जेंडर पर क्लिक कर दीजिए। उसके बाद में हम ऐड करते हैं कि थर्ड क्लास में हमें एडमिशन फीस कितनी रखनी है। तो दोस्तों यहाँ पर फर्स्ट टू फिफ्थ हमारी सेम है, ठीक है, तो हम यहाँ पर वही अपडेट कर देते हैं। ये देखिए हम यहाँ पर करते हैं एडमिशन फीस, उसके बाद यहाँ पर करते हैं ट्यूशन फीस, उसके बाद में हम यहाँ पर करते हैं अदर चार्जेस। ठीक है, टोटल इसमें नहीं दिया हुआ, तो ये हमारी फर्स्ट क्लास की भी सेम है, यानी फर्स्ट टू फिफ्थ हमारी सेम है, तो हम थर्ड के लिए भी यही सेलेक्ट करते हैं और सबमिट पर क्लिक कर देते हैं। जैसे ही हम सबमिट पर क्लिक करेंगे तो हमें यहाँ पर दिखेगा फर्स्ट का ऑप्शन, उसके बाद यहाँ पर दिखेगा सेकंड का ऑप्शन और आगे हमें दिखेगा थर्ड का ऑप्शन, यानी थर्ड क्लास की फीस हमारी अपडेट हो चुकी है। तो ये बहुत ही आसान सा प्रोसेस है दोस्तों कि किस तरह से हम फीस को अपडेट कर सकते हैं। हम फीस को ऐड करने के बाद अगर हमें कुछ करेक्शन करना है इसमें, तो हमें जो फोर्थ वाला ऑप्शन था उस पर हमें क्लिक करना होता है। तो बहुत ही आसानी से आप फीस को अपडेट कर सकते हैं। जो भी कंफ्यूजन आपका इंस्टीट्यूट लेवल को लेकर हो या स्टूडेंट लेवल को, तो आप कोई भी प्रॉब्लम हो तो हमारे कमेंट में आप हमसे क्वेश्चन कर सकते हैं, हम आपका रिप्लाई करेंगे। तो इस तरह से आपने थर्ड क्लास की फ़ीस को ऐड कर लिया है। अगर आप चाहते हैं फोर्थ क्लास को ऐड करना तो यहाँ पर आपने फोर्थ सेलेक्ट करना है, वन ईयर यहाँ पर सेलेक्ट करना है, ऑल कैटेगरी ऐसे ही रहने देना है। उसके अलावा फीस को भी ऐसे ही रहने देना है क्योंकि हमारी फर्स्ट टू फिफ्थ सेम है। उसके बाद में हम फिफ्थ को सेलेक्ट करते हैं, उसके बाद वन ईयर सेलेक्ट करते हैं और फिर सबमिट पर क्लिक कर देते हैं। यानी हमारी देखिए यहाँ पर फिफ्थ क्लास तक हमारी ऐड हो चुकी है फीस। अब हम बात करेंगे सिक्स क्लास की। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए सिक्स क्लास को सेलेक्ट करना है और वन ईयर को सेलेक्ट करना है यहाँ पर और हमें फ़ीस को अपडेट करना है। यानी सिक्स क्लास की जो फीस है हमारी चेंज है। तो यहाँ पर देखिए फाइव हंड्रेड, उसके बाद में हमारी थ्री नाइन टू ज़ीरो, उसके बाद में हमारी अदर चार्जेस हैं टू थाउजेंड। तो यहाँ पर हमने फ़ीस को अपडेट कर दिया है। अब हमको सबमिट पर क्लिक करना होता है। तो यहाँ पर देखिए हमने सिक्स क्लास की फ़ीस को सबमिट कर दिया है। अब हम सेवेंथ पर आते हैं तो सेवेंथ में हमारी सेम फीस रहेगी। हम यहाँ पर सेवन सेलेक्ट करते हैं, वन ईयर सेलेक्ट करते हैं और सबमिट पर क्लिक कर देते हैं। और उसके बाद में एट्थ में भी हमारी सेम यही फीस रहने वाली है। तो हम यहाँ पर चूज़ देखिए ईयर, वन ईयर की फीस कैटेगरी ऐसे ही रहने देते हैं और सबमिट पर क्लिक करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए फर्स्ट टू एट्थ हमारी फीस अपडेट हो चुकी है। बहुत ही आसान सा प्रोसेस है, कोई भी कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है। ओके फ्रेंड्स, हमारा वीडियो सिर्फ यहीं तक था और मिलते हैं फिर से एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय।